जीवन में कोई भी काम जब तक कठिन लगता है, जब तक उसे करने के लिए आप अपना कदम नहीं बढ़ाते. जो इनसान यह कहता है मैंने जीवन में कभी गलती नहीं की, तब समझ लेना कि उस इनसान ने कभी कुछ नया करने की कोशिश ही नहीं की. जीवन में गिरना भी अच्छा है, इस से ओकात का पता चलता है, जब हाथ बढ़ते है उठाने को, तब अपनों का पता चलता है. नदी के किनारे पर खड़े रहने से नदी पार नहीं होती, आपको उसे पार करने के लिए उसके अंदर जाना पड़ता है. इस जीवन में रूपे की कीमत कितनी भी गिर जाए, पर कभी इतनी नहीं गिर सकती जितना इंसान रूपे के लिए गिर जाता है. कुछ इसलिए भी पसंद आते हैं, सच बोलने वाले लोग की वो खुद तूट जाते हैं, मगर किसी का दिल तूटने नहीं देते, सपने वह नहीं जो आप नींध में देखते हैं, यह तो एक ऐसी चीज हैं जो आपको नींध ही नहीं आने देती, जो लोग अपने जीवन म बहुत जल्दी गुस्सा करते हैं, वो लोग वास्तव में दिल के बड़े सच्चे होते हैं, चरित्र अगर कपडों से तै होता, तो कपडों की दुकान मंदिर कहलाती, आपको शुरूआत करने के लिए महान होना ज़रूरी नहीं है, आपको महान बनने के लिए शुरूआत करनी होगी, माफी मांगने का यह मतलब नहीं है कि कौन गलत है कौन सही, असली मतलब यह है कि हम उस रिष्टे को खोना ही नहीं चाहते, नाकाम्याब लोग दुनिया के दर से अपने फैसले से पूरी दुनिया बदल देते हैं, जीवन में कभी भी अपने रहस्य किसी अन्य व्यक्ति को नहीं बताना चाहिए, क्योंकि यह आपके लिए भारी मुसीबत बन सकती है, जीवन में जो लोग आपसे दूर होना चाहते हैं, वो लोग सारा दोश हालात पर डाल देते हैं, इस जीवन में रूपे की कीमत कितनी भी गिर जाए, पर कभी इतनी नहीं गिर सकती जितना इनसान रूपे के लिए गिर जाता है. अगर जीवन में जंग अपनों से हो तो उसे हार जाना चाहिए, क्योंकि जिन्दी में कुछ रिष्टे बहुत अनमौल होते हैं. हमें अपनी जिन्दी जीतना सीखना चाहिए, क्योंकि हम एक दिन मौत से तो हार ही जाएगे. अगर कुछ करना है तो भीर से हटकर चलो. भीर साहस तो देती है पर पहचान चीन लेती है. किसी ने क्या खूब कहा है, अकर तो सब में होती है, जुकता वही है, जिसे रिष्टों की फिक्र होती है. आदमी बड़ा हो या छोटा कोई फर्क नहीं पड़ता, उसकी कहानी बड़ी होनी चाहिए. हुनर तो सब में होता है, फर्क बस इतना होता है, किसी का छिप जाता है, तो किसी का छप जाता है. लाइफ आपको वो नहीं देगी जो आपको चाहिए, लाइफ आपको वो तब व्यक्ति का प्रभाव और पैसा नहीं, स्वभाव और संबंद, काम आते हैं। का आनंद लेने के लिए, सबसे जरूरी यह है कि आप खुश रहे, बस यही आपके लिए सबसे ज्यादा माइने रखता है, जो बीद गया वह कभी वापस नहीं आएगा, यही वो चीज है जो जिन्दी को इतना रोचक बनाती है, किसी को बुरे वक्त पर साथ देना ही, जिन् दाना इतना आसान नहीं, उसके लिए दिन भर इमानदारी से जीना पड़ता है, दुनिया की सबसे अच्छी किताब हम स्वयम है, खुद को समझ लीजिए सब समस्याओं का समाधान हो जाएगा, जिन्दी में पच्छतावा करना छोड़ दीजिए बलकि कुछ ऐसा करो की ल चीज से डर लगे, तो उसे कभी अपने उपर हावी मत होने दो, बलकि उस पर हमला करके उसे खत्म कर दो, कभी कभी हम किसी के लिए उतना जरूरी भी नहीं होते, जितना हम सोच लेते हैं, हमें जीवन में कभी गुजरी बातों को नहीं सोचना चाहिए, और नहीं आने वा कल के बारे में सोच कर परिशान होना चाहिए, जो आज है बस उसी पल में खुश रहना चाहिए.